जैशी आराम बंदो, हिंदू रिच्वर्स चैनल में आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे अपने लोगों के प्रथम करतब का प्रथम करतब मतलब हमारा प्रथम करतब होता है माता पिता की सेवा करना उसके बाद फिर हमारी पतनी है, हमारे बच्चे, हमारे पडोसी है, हमारा देश है जितना भी हो सकता है हमें लोगों का कल्यान करना चाहिए लेकिन उसके पहले जो हमारा प्रथम करतब है जैसा कि मैंने बताया माता-पिता की सेवा करना और जब माता-पिता का साथ छूट जाता है हमारा दुलभाग से वो सुर्गधाम को प्राप्त हो जाते हैं तो उसके बाद जो उनकी पुन्नी तिथी पड़ती है वो डेट के हिसाब से नहीं तिथी के हिसाब से मनाना चाहिए तिथी अगर आपको नहीं पता है तो आज कल आप गूगल में जाएंगे या जोटिस के किसी भी उसमें साइट पे जा करके आप पता कर सकते हैं अथवा आप चाहे तो मुझे भी आप कमेंट में डेट डाल दीजे अपने पिता जी का और मैं तिथी बता दूगा किस महने की कौन सी तिथी पड़ेगी या हर साल आने वाली कौन सी तिथी पड़ेगी इससे आप जानकारी पा जाएंगे तो इस तिथी को सरवुक्तम करतब तो ही है कि माता पिता का के परम कल्यान के लिए और अपने करतब की पूर्ती के लिए हम पिंड़दान करें पिंड़दान की विजी इसमें एक पिंड़दान होता है इसको एकोदिष्ट स्राद्ध बोलते हैं और यह मध्धान काल में दुपार में करना चाहिए और कोई भी स्राद्ध काल दुपार में होता है और जिस दिन ये तिथी, जिस तिथी को आपके पिता जी का सरगवास हुआ है, मर्ध्यान काल में हो, वहे दिन लिया जाता है, उद्या का इसमें महत्व नहीं है, इसमें मर्ध्यान काल का महत्व है, उस दिन जो है स्रद्धा पुर्वक, स्रद्धा पुर्वक करना चाहिए, और एक पिंड़दान करके अगर आपको पिंड़दान की विधी करना है तो एक अच्छे आचारी को अवश्य बुलाना चाहिए नहीं तो आपके लिए स्वेम करना चाहिए आप स्वेम ब्रामणों बहुत कठिन होता है उसके बाद में ब्रामण भोजन कराना चाहिए उनको वस्त देना चाहिए रखषणा देना चाहिए उनको त्रिप्त करना चाहिए और स्वेम एक समय बोजन करना चाहिए उस दिन घर में लेश्टन प्याज का पूरा वर्जित है हां इस बात पर मुझे याद आया कि केले का पत्ता केले का फल और तूर की डाल जिसको कई जगा अरहर के भी दाल बोलते हैं इसका बैगन का कुनरू का इन सब चीज़ों का निशेद है ये सब सराद में वर्जित पदार्थ हैं इनका परयोग और लेसुन प्यारत भूल करके भी नहीं करना चाहिए उसके बाद में अगर ये सराद दिक्रिया आप नहीं कर सकते हैं किसी भी मंगा लीजिए और जो भी उनको प्रिय अगर उनको डाइबटीज है तो उस तरह की चीज़ें आज कल तो बहुत सारी चीज़ें सरद्धा कीजिए लेकिन वह भी समस्दारी के साथ कीजिए तो ब्रामण को अगर आप नहीं करा सकते हैं किसी भी कारण से घर में बनाने वा है अगर आप गरमें भोजन कराते हैं तो सबसे पहले ग्रास तो माता के लिए निकालना चाहिए कुते के लिए निकालना चाहिए जीडियों के लिसे हमने आवस्य करना चाहिए खिए कई लोग कहते हैं महराजम करीब को खिला दे तो हो जाएगा आप जैसे अपने घर का लाइट बिल ना जमा करें और दूसरी आप जो है बड़े बड़े पंडाल में लाइट जलवाते रहें तो आपको सम्मान मिलेगा लेकिन आपके घर की लाइट चली जाएगी तो आप बा लुबा चोड़ा कारि नहीं है नहीं है हमें अवस्ज करना चाहिए और इपहllä पिंडावAKO सब्सक्राइब करते मंदिर लेजा करके किसी सुबात ब्राम्ण को बिली इंप परेट और आप थाад часть ना क schonmal को और तमबाकू आज से भी वर्जित हो तो और भी उत्तम है इस तरह से सुपात ब्रामन को देने से आपके उसका अनंद गुना बढ़ जाता है तो जब भी माता पिता की हो दूसरी बात माता की स्राद में प्रचलन है कि ब्रामनी भोजन कराते हैं लोग कि जो है इस्त्रियों क बहुत अच्छी बात लेकिन ब्रामन भोजन आवस्या का है ब्रामन जो है ब्रह्म का शुरूप माना जाता है जो हमारे माता पिता दिवंगत हो जाते हैं तो उनकी इस्त्रियों प्रूत संग्या उनकी खतम हो जाती है वह जीव मात्र हो जाते है इसलिए ब्रामनी को खिला तो अपनों में बात अवस्ट बताएं सेहर करें और क्या बोलते हैं इसको सब्सक्राइब कीजिए और हम भी अपने करतब का पालन करने जा रहे हैं मुझे लगा कि आप लोगों से अवस्ट चर्चा करनी चाहिए इसलिए हमने आप से निवेदन किया आपको अच्छा लगए तो आप पसमें बढ़ाईए और देखते रहे हैं फिर हम आगे अगले विश्ट पर जल्दी आपसे चर्चा करेंगे जैशियाराम